ओके, अ, इस इस क्लास में हम थोड़ा सा लंबा क्लास चल सकता है और ये एक तरह का आप लोग का रिवीजन है या प्रैक्टिस है समझो। जो मध्य प्रदेश से कुछ भी अगर क्वेश्चन आता है तो उससे आप लोग को वन लाइनर के फॉर्म में ही सारा चीज जो है आपको समझ में आना चाहिए। एक तरह का रिवाइज कर रहे हैं हम एमपी जीके का, अगर कुछ क्वेश्चन आएगा तो ठीक है, क्या क्या चीजें हैं जो पूछा जा सकता है उसको, ठीक है। बीच बीच में हो सकता है मौसम बहुत खराब है, बाहर बारिश हो रही है, तो अगर थोड़ा नेटवर्क का इशू होगा तो थोड़ा वेट करना, मैं फिर से रिकनेक्ट करूंगा, तो उतने देर तक थोड़ा सा पेशेंस रखना। चलो स्टार्ट करते हैं हम सीधे सीधे। ओके, दो मिनट और वेट करते हैं, कुछ लोग और कनेक्ट हो जाएं। अंकुश कौन सा पीडीएफ बोल रहे हो यार? अगर इसके सारे पीडीएफ आप लोग को अगर व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं मिला है, दूसरे व्हाट्सएप ग्रुप में हो आप, तो आप मुझे जो है मैसेज कर देना व्हाट्सएप में, है ना, तो वहां से मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अदरवाइज इसका जो भी पीडीएफ है या आपका एमपी जीके वाला या छत्तीसगढ़ जीके वाला जो भी पीडीएफ है वो सब आपको आ, आपके ऐप के SECL के कंटेंट वाले सेक्शन में जाना, वहां पे नॉन टेक्निकल पोर्शन होगा, ठीक है। तो नॉन टेक्निकल पोर्शन के करंट अफेयर्स वाले सेक्शन में आप जाओगे तो वहां आपको वीडियोस भी मिल जाएंगे अगर लाइव क्लासेस नहीं अटेंड किए हो तो, और उसके बाद में आपको पीडीएफ भी वहीं से मिल जाएगा, वहीं पे अपलोडेड है सारा पीडीएफ, ठीक है। मैं अभी रिसेंटली जितने भी तीन क्लासेस इसके पहले हुई है वो सब मैं व्हाट्सएप में डाल चुका हूँ ऑलरेडी। अगर किसी को नहीं मिला है तो आप मुझे डायरेक्टली मैसेज कर देना, मैं आपको उसको फिर से शेयर कर दूंगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं हम। देखो मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश को अलग अलग नाम या स्टेट कहा जाता है होता है और टाइगर जाता है क्योंकि डायमंड एक मात्र जो डायमंड number seven four eight seven two double seven.
चलो अभी आ रही है आवाज सबको? जहां जहां वॉइस ब्रेक होगा वहां टेंशन मत लो, मैं उस उस टाइम तक मुझे पता चल जाएगा, मैं थोड़ा सा रोक दूंगा वहां पे, ठीक है। नदी या मदर लैंड ऑफ रिवर्स कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारी नदियां जो है यहाँ से ओरिजिनेशन भी होता है, ठीक है, जाना जाता है। तो वन लाइन इसको ध्यान रखना है, कौन कौन से देखो स्पेशल फैक्ट्स के प्रदेश को जो है कि भोपाल यहाँ का प्रशासनिक या बोलना चाहिए कि एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पर यहाँ फॉर्मेशन इसका हुआ है एक नवंबर कहा जाता है, तो याद रखना है। साथ ही साथ इंदौर को स्पोर्ट जो है इसको ऊर्जा राजधानी या एनर्जी कैपिटल या पावर कैपिटल के नाम और थर्मल पावर जनरेशन जो है सिंगरौली में, सिंगरौली के एरिया के आसपास में, इसलिए जो है इसको एनर्जी कैपिटल कहा जाता है। Then उसके बाद में यहाँ पर एनटीपीसी जो है सिंगरौली में पहली बार जो एनटीपीसी बना था भारत को सिंगरौली में है। तो कुल मिलाकर के कल्चरल कैपिटल, सांस्कृतिक राजधानी है, संस्कार राजधानी को। पचमढ़ी को जो है साथ याद रखना है, इसको ग्रीष्मकालीन राजधानी के नाम से भी जाना जाता है इसको। तो पचमढ़ी को यहाँ का समर मैग्नीज कैपिटल, क्योंकि मैग्नीज का प्रोडक्शन वाला म्यूजिक कैपिटल कहा जाता जाता है, ठीक।
जुडिशल कैपिटल भी कहा जाता है क्योंकि वहां पर जो है जबलपुर में स्टेट का हाई कोर्ट है, इसलिए जिसको तौर पे भी जाना जाता है। इसके अलावा हाई कोर्ट के अलग अलग बेंचेस हैं, जिसमें से इंदौर और ग्वालियर के दो बेंच बने हुए हैं जो कि जब, ठीक है, तो हाई कोर्ट के दो बेंच इंदौर और ग्वालियर में, लेकिन हाई कोर्ट कहाँ है वो जब। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो अभी वॉइस का प्रॉब्लम तो नहीं है ना, अभी ठीक है, सबको सुनाई दे रहा है कि अभी भी वॉइस प्रॉब्लम हो? एक बार बताएंगे अभी क्लियर आ रही है आवाज कि अभी भी हो रहा है? अभी ओके है? मैं भी यार देखो प्रॉब्लम हो सकता है कि आपके साइड से भी हो, क्योंकि अभी वेदर का प्रॉब्लम हर तरफ है, तो देख लो कहीं आपको तो दिक्कत नहीं तो मैं भी इधर भी थोड़ा सा रुक जाऊंगा। चलो चलो कंटिन्यू करते हैं। ओके, हम बात कर रहे थे मध्य प्रदेश के डिवीजन और डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करते हैं। तो देखो डिवीजन 10 है और 55 डिस्ट्रिक्ट्स है। अब ये जरूरत नहीं है, बाई चांस आपसे पूछे तो याद रखना है जबलपुर यहाँ का लार्जेस्ट डिवीजन है, ठीक है। जबलपुर जो डिवीजन है यहाँ का लार्जेस्ट डिवीजन है on the basis of area. तो एरिया के हिसाब से जबलपुर सब 4 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ पूरा डिवीजन है। इसके अंतर्गत 10 वो इसके अंतर्गत आते हैं, जिसमें से छिंदवाड़ा आपको जैसा कि मैं बताया हूं कि है, अब जो पांढुर्ना है जो वो 55वां जिला बना है, तो मे भी आप डिवीजन के अंतर्गत आता है जो 55वां जिला है, सॉरी 54वां जिला है जो, 55वां तो आपका मैहर है, तो ये थोड़ा सा इसको एडिट कर लेना, 55वां मैहर को माना जा रहा है, हालांकि दोनों एक ही दिन हुआ है, अक्टूबर में ही हुआ है, 5 अक्टूबर को, लेकिन पांढुर्ना को 55वां या 55th, ठीक है। तो ये छिंदवाड़ा अब छोटा लार्जेस्ट, तो अब शिवपुरी जो है ग्वालियर डिवीजन में आने वाला शिवपुरी दस हजार दो सौ अठहत्तर स्क्वायर किलोमीटर के साथ में सबसे बड़ा जिला हो गया है, ठीक है। तो याद रखना है जबलपुर सबसे बड़ा डिवीजन और जो शिवपुरी है वो सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट बन गया है। अब अगर इसके बारे में बात करें सेकंड पोजीशन में तो इंदौर है जो कि सेकंड लार्जेस्ट डिवीजन है एरिया के हिसाब से। सबसे छोटा डिवीजन बोलेगा तो आपको याद रखना है कि जो सबसे छोटा डिवीजन है वो कौन सा है, वो चंबल डिवीजन है, 128 स्क्वायर किलोमीटर का है चंबल डिवीजन सबसे छोटा। तो जबलपुर सबसे बड़ा और चंबल डिवीजन सबसे छोटा डिवीजन। अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ पर जो शिवपुरी डिस्ट्रिक्ट है वो सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है आज के डेट में। अगर सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट पूछेगा तो निवाड़ी को याद रखना है, ये 1170 स्क्वायर किलोमीटर के साथ में ये सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है अभी के डेट में, जो कि सागर डिवीजन के अंतर्गत आता है। तो बाकी डिवीजन को सबको रट्टा मारना जरूरी नहीं है, अगर याद रखने की अभी फिलहाल जरूरत। चंबल सबसे छोटा डिवीजन, सबसे बड़ा जो है डिस्ट्रिक्ट में शिवपुरी और सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट में जो है आपको निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट को याद रखना है। चौवा मतलब कि जो तिरपनवा डिस्ट्रिक्ट है वो मऊगंज है, मैं बताया था, जो कि 15 अगस्त 2023 को बना है, और उसके बाद में दो डिवीजन बने 5 अक्टूबर 2023 को, पांढुर्ना और मैहर। तो बस इतना ही याद रखना है इससे, 10 डिवीजन 55 डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। चलो न्यू डिस्ट्रिक्ट में मऊगंज तिरपनवा, पांढुर्ना चौवनवा और ये मैहर जो है पचपनवा। तो इसको याद रखना है कौन कौन से डिवीजन में आ रहा है ये। जबलपुर में पांढुर्ना है और रीवा डिस्ट्रिक्ट में ही है मऊगंज और मैहर जो है, ठीक। अगर हम अनाउंसमेंट की बात करें तो नए जिलों का जो है अनाउंसमेंट हुआ है। अभी मध्य प्रदेश में दो और नए जिले बन सकते हैं, मतलब कि ये नागदा जो जिला है ये उज्जैन में, तो इस सकता है क्योंकि इसका भी नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, बल्कि 20 जुलाई को ही इसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका था, लेकिन अभी तक ये कंप्लीट बना नहीं है प्रशासनिक तौर पे, लेकिन आगे चल के ये बन सकता है, अभी जब नई गवर्नमेंट आई है तो हो सकता है, ठीक है। तो उज्जैन और एक पिछौर जो जिला है ये शिवपुरी से अलग होकर के बनेगा, ऐसा जो है आ, माना जा रहा है, ठीक है। तो इसका भी नोटिफिकेशन 21 अगस्त 2023 को आ चुका है। तो अब हो सकता है कि छप्पनवा और संतानवा जिला फ्यूचर में, तो आपको मैं भी पूछ सकते हैं कि बताइए दो और कौन से जिले बनाए जाने की घोषणा हो चुकी है, तो नागदा और पिछौड़ है। अब गवर्नमेंट चेंज हुआ है, क्या चेंजेस आएगा इसमें वो भविष्य में देखने को मिलेगा। फिलहाल आपको इतना डिस्ट्रिक्ट आपको याद रखना है, 55 डिस्ट्रिक्ट जो है मैहर बन के हो चुका है, ठीक है। फिर से वॉइस ब्रेक, क्या किया जाए यार, बताओ वॉइस सही हुआ कि अभी भी ब्रेक हो रहा है बार बार?
सुनाई दे रहा है कि नहीं सबको? ठीक है, चलो ये मैं लिस्ट दे दिया हूं, इसको आप चाहो तो देख सकते हो कि कौन कौन से तहसील आए गए। गढ़ी और देवतालाब, ये चार जो तहसील है वो मऊगंज में है। इसके अलावा पांढुरना और सौसर जो है पांढुरना जिला में आ गया। मैहर के अंतर्गत मैहर, रामनगर और जो अमरपाटन एरिया है, ये तीनों जो तहसील। तो रिवर डिवीजन में दो की दो नए जिले कौन से डिवीजन में बनाए गए हैं, तो रिवर डिवीजन में बनाए गए हैं। और एक क्वेश्चन को थोड़ा बहुत, क्योंकि करंट अफेयर्स की चीजें हैं, पांच अक्टूबर को कितने जिले बनाए गए, तो पांच अक्टूबर को दो जिले बनाए गए, तो एक जिले, ठीक। आप देख सकते हो कि इस मैप के थ्रू भी आप समझ सकते हो कि यहाँ पर जो आपका सतना है, यहाँ से ये जो मैहर है वो वाड़ा है, यहाँ से पांढुरना जिला है। और यहाँ पर आप देख सकते हो रीवा का ये वाला जो हिस्सा है, यही हिस्सा है जो कि मऊगंज जिला बना हुआ है, ठीक है। फिफ्टी थर्ड और ये फिफ्टी फोर्थ और ये फिफ्टी फाइव। एरिया के बारे में बात करें तो एरिया वाइज जो है मध्य प्रदेश का एरिया कितना है, तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर। ये सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार, स्टेट का एरिया कितना है, तो तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर तक का एरिया है मध्य प्रदेश का टोटल एरिया। मध्य प्रदेश अगर हम टोटल एरिया के हिसाब से बात करें तो ये सेकंड पोजीशन पे है पूरे भारत में, ठीक है। राजस्थान के बाद में ये सेकंड पोजीशन पे है एरिया वाइज अगर हम रैंक निकाले तो। ये भारत का जितना हंड्रेड परसेंट एरिया है उसमें से nine point three eight percent area cover करता है। मध्य प्रदेश का जो हिस्सा है वो भारत में कितने हिस्सेदारी है, nine point three eight percent का शेयरिंग है एरिया वाइज अगर हम देखें तो। अगर बात करें, आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश का जो लेंथ है वो कैसा है, तो दो तरह से लेंथ पूछता है, एक तो नॉर्थ से साउथ की तरफ लेंथ पूछता है और एक जो है आपको ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो है लेंथ पूछता है। तो याद रखना है ये है आपका, एक सेकेंड, ठीक है, तो ये जो एरिया है इसको आपसे पूछ सकता है। तो ईस्ट से वेस्ट की तरफ 870 किलोमीटर है और ये 605 किलोमीटर है। तो आपसे पूछे कि बताइए कि मध्य प्रदेश का जो एक्सपेंशन है या विस्तार है वो किस दिशा में ज्यादा है, तो सिंपल सी बात है, आपको पता ही है कि ईस्ट से वेस्ट की तरफ जो विस्तार है वो नॉर्थ से साउथ की तरफ विस्तार से ज्यादा है। तो बस ये कॉमन सा चीज है जो थोड़ा सा कई बार कूट में पूछ देता है, तो याद रखना है 605 और 870 किलोमीटर का जो है इसका डिस्टेंस है नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट की तरफ। टोटल पॉपुलेशन की बात करें तो सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ है। तो सिंपल से आप याद रख सकते हो इसको सात करोड़ छब्बीस लाख, बस ये याद रख सकते हो। ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग है, ठीक है। चलो लार्जेस्ट डिवीजन में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, जबलपुर और चंबल को याद रखना है। जबलपुर सबसे बड़ा डिवीजन और चंबल जो है सबसे छोटा डिवीजन, ठीक है। तो ये आपका चंबलपुर है जो कि स्मॉलेस्ट डिवीजन है और ये जबलपुर है जो कि सबसे बड़ा डिवीजन है। चलो अगर हम बात करें शिवपुरी की, तो शिवपुरी जो है सबसे बड़ा जो है डिस्ट्रिक्ट बन चुका है दस हजार दो सौ अठहत्तर स्क्वायर किलोमीटर के साथ में। अगर छोटा डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो निवारी है एरिया वाइज, और अगर पॉपुलेशन के हिसाब से देखें तो इंदौर जो है सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, जो अक्सर पॉपुलेशन वाइज पूछता है, तो याद रखना है इंदौर सबसे बड़ा जो है डिस्ट्रिक्ट है जनसंख्या के हिसाब से, जहां पे आप देख सकते हो यहाँ बत्तीस लाख छिहत्तर हजार जो है यहाँ की जनसंख्या है, और ये भी 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग ही है। आप चाहो तो इसमें याद रख सकते हो कि निवाड़ी ही है जो एरिया वाइज भी सबसे कम है और पॉपुलेशन वाइज भी जो है सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है, छोटा जिला है। अगर हम लिटरेसी रेट की बात करें तो मध्य प्रदेश का जो लिटरेसी रेट है वो 2011 के जनगणना के अकॉर्डिंग 71.4% के यहाँ के साक्षरता दर है, 71.4% साक्षरता दर है। हाईएस्ट लिटरेसी रेट पूछे तो याद रखना है जबलपुर है जो यहाँ का हाईएस्ट लिटरेसी रेट वाला जिला है, और अलीराजपुर है जो कि सबसे कम लिटरेसी रेट या कम साक्षरता परसेंटेज के हिसाब से सबसे कम साक्षरता परसेंटेज वाला जिला है। जबलपुर हाईएस्ट है और अलीराजपुर जो है लोएस्ट जो है लिटरेसी रेट के साथ में है। तो इसको भी याद रखना है लिटरेसी रेट वाला पोर्शन में। चलो पॉपुलर सिटीज की बात करें जो वन लाइनर के फॉर्म में सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है, बताइए कि इसमें क्या क्या चीजें हैं। तो आप देख सकते हो कि भोपाल है जो कि कैपिटल है और सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है, झीलों की नगरी कही जाती है भोपाल को, ठीक है। इंदौर को जैसा कि मैं बता रहा था कि इसको जो है सिटी ऑफ क्लॉथेज बोला जाता है, मिनी मुंबई के नाम से भी जाना जाता है इंदौर को। इसके अलावा इसको इंडस्ट्रियल सिटी ऑफ मध्य प्रदेश भी कहा जाता है, ठीक है, और या फिर कमर्शियल कैपिटल भी कहा जाता है इसको, वाणिज्यिक राजधानी भी कहा जाता है। खजुराहो की बात करें तो इसको आर्टिस्टिक टेम्पल भी कहा जाता है और इसके अलावा इसको पिलग्रिमेज ऑफ क्राफ्ट कहा जाता है। शिल्पकारों का जो है एक तरह से क्या बोल सकते हो, शिल्पकारों का धार्मिक स्थल के तौर पे माना जाता है खजुराहो का, क्योंकि ये शिल्प का अपने आप में एक अनूठा उदाहरण है क्राफ्टिंग का, या बोलना चाहिए कि जो मंदिर शिल्पकारी होता है या जिसको हम बोलते हैं टेम्पल क्राफ्ट बोलते हैं, उसका इसको पिलग्रिमेज या धार्मिक स्थल के तौर पे इसकी मान्यता है खजुराहो को। सांची की अगर हम बात करें तो इसको holy city, holy city of Buddhism कहा जाता है, बौद्ध धर्म का जो है पवित्र स्थल माना जाता है सांची को, और यहाँ पे जो है बुद्धिस्ट स्तूपा है, सांची का स्तूपा फेमस है। इसके अलावा भीमबेटका की बात करें तो ये एंशिएंट रॉक पेंटिंग्स के लिए जाना जाता है, प्राचीन समय के जो रॉक पेंटिंग्स है या शैल चित्र है उसके लिए जाना जाता है भीमबेटका को। उज्जैन की बात करें तो इसको कुंभ के लिए फेमस ही है उज्जैन, साथ ही साथ इसको सिटी ऑफ महाकाल कहा जाता है, महाकाल की नगरी कहा जाता है भगवान शंकर के लिए, और सिटी ऑफ टेम्पल्स कहा जाता है एंड स्कल्पचर्स कहा जाता है। तो ये कुछ चीजें यहाँ से पूछा जा सकता है। ओमकारेश्वर जो है ज्योतिर्लिंग के लिए जाना जाता है, तो अभी अब जो टूरिज्म वाला एक फेस है वहां पे भी मैं इसको और रिपीट करूंगा, लेकिन वन लाइनर फॉर्म में ये सारे क्वेश्चन ऑलरेडी अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं, एमपीपीएससी के, एसईसीएल के एग्जाम्स में कहीं ना कहीं एग्जाम में आया हुआ है, इवन ये यूपीएससी के भी कई एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं इन वन लाइनर के फॉर्म में। आगे हम देखें तो मांडू, मांडू को याद रखना है कि इसको आनंद नगरी कहा जाता है, मध्य प्रदेश का इसको सिटी ऑफ जॉय कहा जाता है मांडू को। पचमढ़ी क्या है, यहाँ का एकमात्र हिल स्टेशन है मध्य प्रदेश का पचमढ़ी, ठीक है, और साथ ही साथ इसको टूरिज्म पैराडाइज कहा जाता है, मतलब कि टूरिस्ट लोगों के लिए इसको स्वर्ग माना जाता है। रीवा को जो है लैंड ऑफ व्हाइट लायंस के नाम से जाना जाता है, तो याद रखना है रीवा को व्हाइट लायंस का जो है लैंड माना जाता है, भूमि मानी जाती है। धार, जहां पर एक चीज याद रखना है, धार को सिटी ऑफ भोज कहा जाता है, भोज की नगरी कहा जाता है, साथ ही साथ इसको टाइगर केव्स के लिए जाना जाता है धार को, मतलब कि जो चीता है उसके गुफाओं के लिए स्पेशली फेमस है धार।
चंदेरी, चंदेरी की साड़ी के लिए तो फेमस है ही, साथ ही यहाँ का चंदेरी का जो फोर्ट है, किला है, उसके लिए जाना जाता है। तो सिटी ऑफ फोर्ट्स कहा जाता है चंदेरी को, और चंदेरी साड़ी के लिए भी ये फेमस है। भिंड मुरैना को आप जानते हो कि ये जो है फोर्ट ऑफ रिबेल कहा जाता है, और या दस्युओं की नगरी या पहले डाकुओं की नगरी कहा जाता था, या डाकुओं का किला कहा जाता है भिंड मुरैना के क्षेत्र को, उसी के लिए फेमस रहा है हमेशा से। पीथमपुर को याद रखना है, पीथमपुर को डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो ये तो इंडियन जीके में भी पूछता है और कई बार जो है यूपीएससी में आया हुआ क्वेश्चन है ये। पीथमपुर क्या है? Detroit of India, basically motor vehicles के लिए स्पेशली जाना जाता है। और डेट्रॉइट जो है एक जगह है जो कि specially motor bike, motor vehicles के इंजन वगैरह के उसके प्रोडक्शन के लिए जाना जाता है। तो पीथमपुर भी उसी लिए फेमस है, इसीलिए इसको डेट्रॉइट ऑफ इंडिया कहा जाता है। ग्वालियर को जिब्राल्टर ऑफ ईस्ट कहा जाता है। अब जिब्राल्टर आपके वहां मतलब कि ब्रिटेन में एक जगह है, जिस एक ऐसा किला है जिसको कभी जीता नहीं गया। ग्वालियर के किला को भी उसी के समकक्ष माना जाता है, इसके लिए उसको जिब्राल्टर ऑफ ईस्ट कहा जाता है। ठीक है, मतलब भारत का जिब्राल्टर बोल सकते हो आप, जिब्राल्टर ऑफ इंडिया भी बोल सकते हो। इसके अलावा इसको सिटी ऑफ तानसेन कहा जाता है, तानसेन की नगरी के नाम से भी ग्वालियर को जाना जाता है। देवास को याद रखना है, देवास अपने प्रिंटिंग मतलब कि बैंक नोट का जो प्रेस है उसके लिए जाना जाता है, जो नोट की छपाई है वो वहां देवास पे होती है, तो उसके लिए स्पेशली फेमस है देवास। इसके अलावा वहां पे चामुंडा माता की मंदिर है जो कि बहुत फेमस है ऑल ओवर इंडिया। तो ये सारे जो सिटीज हैं, जो ये साइट्स हैं, ये अपने खास पॉपुलरिटीज के लिए जो है यहाँ पे जाने गए हैं, तो इनसे वन लाइनर के फॉर्म में क्वेश्चन आ सकता है। इसी तरह से मलाजखंड की बात करें तो मलाजखंड किसके लिए जाना जाता है? अपने कॉपर माइंस के लिए जाता है, जाना जाता है। बालाघाट किसके लिए? अपने मैग्नीज माइंस के लिए जाना जाता है, इसलिए इसको मैग्नीज सिटी भी कहा जाता है। कटनी का चूना बहुत फेमस है, इसलिए इसको लाइम सिटी के नाम से जाना जाता है। और पन्ना का हीरा, तो हीरा पन्ना करके याद रख सकते हो, इसको डायमंड माइंस के लिए जाना जाते हैं। सिंगरौली जो है, जैसा कि मैंने कहा था, इसको एनर्जी कैपिटल के नाम से जाना ही जाता है, क्योंकि यहाँ पर कोल माइन से बहुत सारे और यहाँ पे एनटीपीसी भी है। साथ ही साथ अपने अपने थिकेस्ट कोल माइन के लिए भी सिंगरौली फेमस है। भेड़ा घाट के जो जगह है वो संगमरमर के लिए जाना जाता है, अपने मार्बल रॉक्स के लिए। जबलपुर जो है वो भी अपने मार्बल सिटी के नाम से जाना जाता है, और जबलपुर को भी संगमरमर के लिए जाना जाता है, क्योंकि उसी एरिया में आता है भेड़ा घाट वाला एरिया। ठीक है, मंदसौर की बात करें तो मंदसौर अपने अफीम के खेती के लिए, क्योंकि वो गवर्नमेंट को उसके आ, मतलब कि लाइसेंस के तौर पे उसकी खेती की जाती है, ओपियम जिसको बोलते हैं, तो मंदसौर को याद रखना है, ये ओपियम प्रोडक्शन के लिए जाना जाने वाला सिटी है मंदसौर। नेपानगर अपने अखबारी कागज, अखबार के जो कागज है वो यही छपाई होता है, पूरे ऑल ओवर इंडिया में इसका जो है सप्लाई होता है, तो पेपर मिल्स के लिए जाना जाता है नेपानगर। और देवास का जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूं, बैंक नोट प्रेस के लिए जो है इसको जाना जाता है।
प्रीवियस स्लाइड का प्रीवियस स्लाइड ये वाला बोल रहे हो क्या, किसके और पहले वाला? देखो ये है तो मांडू है जो कि आनंद नगरी है, सिटी ऑफ जॉय है, पचमढ़ी हिल स्टेशन है यहाँ का, इसको टूरिस्ट पैराडाइज बोला जाता है, है ना, टूरिस्ट पैराडाइज स्वर्ग है टूरिस्ट के लिए। रीवा है जो कि लैंड्स के लिए जाना जाता है, धार सिटी ऑफ भोज भी कहा जाता है। चंदेरी अपने किला के लिए और अपने साड़ियों के लिए फेमस है। भिंड मुरैना रिबेल्स के लिए जो विद्रोही है या दस्यु जिसको हम बोलते हैं, या फिर डाकुओं की किला माना जाता है। Pithampur Detroit of India, Gwalior Gibraltar of India, और देवास जो है अपने बैंक नोट प्रेस के लिए स्पेशली जाता है। और इसके पहले की अगर हम बात करें तो भोपाल है जो कि कैपिटल सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है, कैपिटल तो है सिटी ऑफ लेक्स के कहा जाता है। इंदौर है जो कि कमर्शियल कैपिटल है, इंडस्ट्रियल सिटी है, मिनी मुंबई भी कहा जाता है और अपने कपड़ों के उद्योग के लिए भी फेमस है इंदौर, तो इसको सिटी ऑफ क्लॉथ्स भी कहा जाता है। खजुराहो पिलग्रिमेज ऑफ क्राफ्ट मतलब कि जो धार्मिक स्थल है शिल्पकारी का और आर्टिस्टिक टेम्पल्स के लिए जाना जाता है। जितने भी खजुराहो के टेम्पल्स है वो अपने आप में एग्जाम्पल है ऑल ओवर इंडिया, बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड भी बोलना चाहिए। सांची जो है बुद्धिस्ट स्तूपास के लिए फेमस है और इसको होली सिटी ऑफ बुद्धिज्म कहा जाता है, बौद्ध धर्म का पवित्र नगरी। भीमबेटका अपने रॉक पेंटिंग्स के लिए फेमस है, पूरी दुनिया में फेमस है। उज्जैन जो है सिटी ऑफ महाकाल है, कुंभ के लिए जाना जाता है और यहाँ पे बहुत सारे टेम्पल्स है, इसलिए इसके सिटी ऑफ टेम्पल्स और स्कल्पचर्स भी कहा जाता है। ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के लिए जाना जाता है, महाकाल महादेव की जो ज्योतिर्लिंग है वो है यहाँ पे। चलो आगे अगर हम बात करें तो कुछ स्टेट एम्बलेम्स के बारे में बात करें तो मध्य प्रदेश का जो स्टेट एंथम है वो क्या है, मेरा मध्य प्रदेश। ठीक है, मेरा मध्य प्रदेश जो आ, वो है वो यहाँ का स्टेट एंथम है, राजकीय गीत है। किसके द्वारा लिखा गया है ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, तो महेश श्रीवास्तव के द्वारा जो है ये स्टेट एंथम लिखा गया है। ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें तो मध्य प्रदेश का जो आधिकारिक तौर पे राजकीय जो भाषा है वो क्या है, हिंदी ही है। इसके अलावा जो अगर हम स्टेट ड्रामा की डांस की बात करें तो राई जो नृत्य है यहाँ का, वो यहाँ का राजकीय नृत्य है। स्टेट नाट्य या नाटक की बात करें तो माच जो नाटक है वो यहाँ का राजकीय ड्रामा है। और स्टेट गेम की बात करें तो ये मध्य प्रदेश का स्टेट गेम है, स्टेट या राजकीय खेल है। ठीक है, तो इतना चीज आपको स्टेट एम्बलम या स्टेट उसमें आपको याद रखना है, पहचान में, प्रतीक में। स्टेट एनिमल की बात करें तो बारहसिंघा जिसको हम स्वैम्प डियर कहते हैं, ये ब्रेडरी प्रजाति का है, तो इसको आपको याद रखना है। कई बार इसका साइंटिफिक नेम पूछ देता है तो इसका साइंटिफिक नेम याद रखना है आपको, रुशवर्ड डुवासली, डुवासली या डुबासली बोलते हैं। तो ये रुसवर्ल्ड डुवासली जो है ये बारहसिंघा का वैज्ञानिक नाम है। तो इसकी प्रजाति जो है ब्रेडरी जो एक प्रजाति होता है हिरण की, उस प्रजाति से ये आता है, मृग की जो प्रजाति है उससे, ठीक है। तो ये जो स्वैम्प डियर है, सॉरी हिरण की प्रजाति है ब्रेडरी, तो ये स्वैम्प डियर या बारहसिंघा जो है यहाँ का राजकीय पशु है। राजकीय पक्षी की बात करें तो इसको बोला जाता है दूधराज, और इसका जो साइंटिफिक नेम है वो आपको याद रखना है, टेरपेप्सीफोन पैराडाइज उसको कहा जाता है, इसका साइंटिफिक नेम है, वैज्ञानिक नाम। इसको शाहे बुलबुल के नाम से भी जाना जाता है और इसको एशियन पैराडाइज फ्लाई कैचर के नाम से भी जाना जाता है, कुछ ऐसा दिखाई देता है। स्टेट फिश की बात करें तो माशिर जो मछली है वो यहाँ का जो है स्टेट या राजकीय जो है वो मछली है। 2011 घोषणा की गई या उसके तौर पे जो है इसको पहचान मिला माशिर, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम दिया हुआ है यहाँ पे माशिर बोडास। इसके अलावा स्टेट फ्लावर की बात करें तो यहाँ का जो स्टेट फ्लावर है वो व्हाइट लिली है, जिसको हम मैडोना लिली के नाम से भी जाने जाते हैं, जाना जाता है, ठीक है। तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो यहाँ पे मेंशन कर दिया है लिलियम कैंडियम, सॉरी लिलियम कैंडिकम। तो ये जो लिलियम कैंडिडम है ये इसका साइंटिफिक नेम है। व्हाइट लिली के नाम से भी जाना जाता है, मैडोना लिली भी कहा जाता है, कुछ ऐसा दिखाई देता है। स्टेट ट्री की बात करें तो यहाँ का जो बरगद का पेड़ है, बनियान ट्री, वो यहाँ का स्टेट ट्री है या राजकीय वृक्ष है। इसको बोला जाता है फ्यूकस बेंगलिनिस, ठीक है। तो ये इसका साइंटिफिक नेम है। सोयाबीन यहाँ का राजकीय फसल है और यहाँ की राजकीय नदी आ, सबको पता है नर्मदा यहाँ की मुख्य नदी है, तो नर्मदा यहाँ की राज्य नदी के तौर पे पहचान मिला हुआ है। कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज की बात करें तो यहाँ पर जो टोटल डिवीजन है वो 10 है। नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो 55 है। जनपद पंचायत की बात करें तो 313 जनपद पंचायत है यहाँ पे। अब देखो इतना डिटेल तो नहीं पूछेगा मध्य प्रदेश वाले सेक्शन से, क्योंकि ये सब क्वेश्चन आएगा तो आपको छत्तीसगढ़ वाले सेक्शन से पूछेगा। मैं सेफ साइड ये सब चीजें दे दिया हूं, आप चाहो तो इसको एक बार क्रॉस चेक कर लेना पीडीएफ से, बाकी इसमें ज्यादा कुछ पूछने लायक है नहीं। हाँ, एक चीज आपको खासतौर पे याद रखना है, इलेक्टोरल सीट्स वाले सेक्शन को, ठीक है। रूरल वाले सेक्शन में डिवीजन डिस्ट्रिक्ट को तो आपको याद हो ही गया होगा, लेकिन इलेक्टोरल सीट्स में आपको याद रखना है कि यहाँ विधानसभा के 230 सीट है। कितने सीट? 230 सीट। और यहाँ पर जो लोकसभा के सीट है वो 29 है और राज्यसभा के जो सीट है वो 11 है। एक क्वेश्चन अमूमन पूछता है कि बताइए मध्य प्रदेश में कितने संसद हो सकते हैं या कितने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो सकते हैं। तो अगर सीधा सीधा संसद बोल देगा तो आपको सीधा सीधा इसका आंसर हो जाएगा 40। रीजन क्या है, संसद लोकसभा के भी होते हैं, राज्यसभा के भी होते हैं, तो 29 और 11 को ऐड कर दोगे तो 40 जो है यहाँ पे संसद चुन करके जाते हैं भारतीय पार्लियामेंट में, ठीक है। लेकिन अगर आपको स्पेशली लोकसभा बोलेगा तो 29 और राज्यसभा बोलेगा तो 11 और विधानसभा में 230 यहाँ पे सीट्स हैं, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको यहाँ से याद रखना है, ठीक है। वॉइस वाइस तो ब्रेक नहीं हो रहा है, बता देना भाई, अगर वॉइस ब्रेक होगा तो यहाँ से मुझे इन्फॉर्म कर देना, अदरवाइज मुझे पता ही नहीं चलेगा। चलो बाकी मैं आज आप लोग को एक, एक पेज या फिर इस तरह से पीडीएफ में भी या पेज में भी मैं आप लोग को व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा, जिसमें नए जो कैबिनेट है उसको, अब वहां पे पूरा नाम वाम पढ़ने का यहाँ कोई टाइम वेस्ट हो, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं जो यहाँ पर डिस्कस करना है, तो वहां से सीधा नाम आप चाहो तो याद रख सकते हो ना, मुख्यमंत्री का नाम, ये सब जो जो मंत्री बने हैं उसका मैं एक आप लोग को इमेज शेयर कर दूंगा, तो वहां से आप लोग देख लेना, ठीक है। चलो स्पेशल इंट्रोडक्शन की बात करें तो मध्य प्रदेश में जो है, खैर यार ये सारी चीजें हो चुका है। ओनली हिल स्टेशन पचमढ़ी हो गया, country's first tribal research communication centre, हाँ ये एक चीज है जो जानना है आपको। झाबुआ जो है भारत का पहला ट्राइबल रिसर्च कम्युनिकेशन सेंटर है जो कि झाबुआ में बना हुआ है। इसके अलावा स्टेट पहला स्पोर्ट स्कूल खेल विद्यालय सीहोर में बना हुआ है। भारत का पहला disabled rehabilitation centre rehab centre Jabalpur में है और ये भारत का पहला रिहैब सेंटर था, ठीक है। अब तो खैर बहुत सारे रिहैब सेंटर हैं भारत में, लेकिन जबलपुर में पहला रिहैब सेंटर बनवाया गया था। The first state to implement Panchayati Raj system on constitutional basis. अब ये आप सबको पता ही होगा, सुना होगा, पंचायती राज सिस्टम जो चालू हुआ था तिहत्तरवां संविधान संशोधन जिसको बोला जाता है, ठीक है। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन या तिहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो मध्य प्रदेश से ही लागू हुआ था 1994 में, ठीक है। तो ये मध्य प्रदेश ऐसा पहला राज्य बना जिसने इंप्लीमेंट किया था पंचायती राज व्यवस्था को। चलो इसके अलावा the highest peak of the state, state का राज्य का जो सबसे ऊंची चोटी है वो कहाँ है, तो वो धूपगढ़ में है, ठीक है। तो धूपगढ़ को सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, तेरह सौ बावन मीटर की इसकी हाइट है। State's first optical fibre factory, पहला राज्य का जो है ऑप्टिकल फाइबर फैक्ट्री कहाँ है, तो मंडी दीप बोला जाता है, जो कि रायसेन जिला में पड़ता है। ये राज्य का पहला ऑप्टिकल फाइबर फैक्ट्री है। राज्य का पहला गैस बेस्ड पावर हाउस जो कि भांडेर में है, ग्वालियर में। इसके अलावा स्टेट फर्स्ट प्रोजेक्ट टाइगर, पहला प्रोजेक्ट टाइगर कहाँ को बनाया गया, तो ये कान्हा किसली को बनाया गया था 1974 में। कान्हा किसली नेशनल पार्क है जो कि वही राज्य का पहला टाइगर प्रोजेक्ट है जिसको टाइगर रिजर्व के तौर पर घोषित किया गया, Kanha Kisli. Highest rainfall place कहाँ है जो सबसे ज्यादा वर्षा के लिए जाना जाता है मध्य प्रदेश में, तो पचमढ़ी को याद रखना है, जहां पर 199 सेंटीमीटर की बारिश जो है रिकॉर्ड किया गया था। जैसे छत्तीसगढ़ में अबूझमाड़ है, वैसे पचमढ़ी जो है मध्य प्रदेश में हाईएस्ट रेनफॉल प्लेस माना जाता है।
और अगर सबसे कम बोले तो भिंड है जहां के सिर्फ 55 सेंटीमीटर का बारिश जो है रिकॉर्ड किया, तो भिंड मुरैना वाला एरिया है, वहां पे सबसे कम बारिश होता है, सबसे ज्यादा पचमढ़ी क्षेत्र में और सबसे कम जो है भिंड में। अगर हम मध्य प्रदेश का पहला ड्राइविंग स्कूल की बात करें तो ये इंदौर में ओपन हुआ ड्राइविंग स्कूल। एजुकेशन के कुछ सेक्शन में बात करें तो पहला यूनिवर्सिटी जो है यहाँ का डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी है, जो कि 1946 में बनवाया गया, राज्य का पहला विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में। एक और चीज है यहाँ पे, the states position in tendu leaves, ये पहला रैंक में है, मतलब कि तेंदू पत्ता के प्रोडक्शन के मामले में हो या बीड़ी मैन्युफैक्चरिंग के मामले में मध्य प्रदेश पहले नंबर पे आता है, ठीक है। Land of white tiger Rewa को बोला जाता है, स्टेट्स लार्जेस्ट शेड्यूल्ड ट्राइब, राज्य का सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है तो भील जनजाति है, जो कि राज्य की सबसे बड़ी जनजाति मानी जाती है। Asia's largest underground manganese mine Bharveli जो है, जो बालाघाट में है, ये एशिया का सबसे बड़ा अंडरग्राउंड मैग्नीज माइन है, मैग्नीज का खदान है, भारवेली में है, जो कि बालाघाट के अंतर्गत आता है, इसीलिए बालाघाट को सिटी ऑफ मैग्नीज भी कहा जाता है। जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर की बात करें तो देखो इसमें ज्यादा कुछ तो नहीं, बस सिंपल सिंपल चीजें याद रखना है। राज्य कितने राज्यों से घिरा हुआ है, आपका राज्य या मध्य प्रदेश जो है कितने राज्यों से घिरा हुआ है, तो देखो मध्य प्रदेश जो है पांच राज्यों से घिरा हुआ है। इधर है उत्तर प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर गुजरात, फिर महाराष्ट्र से नीचे तरफ और छत्तीसगढ़ से घिरा हुआ है ईस्ट में, ठीक है। तो ईस्ट हो गया, वेस्ट हो गया, नॉर्थ और साउथ, तो इस तरीके से पांच राज्यों से घिरा हुआ है। यहाँ पे मैंने दे दिया है कि कौन कौन से डायरेक्शन में कौन कौन है। अब एक चीज सिंपल क्वेश्चन पूछता है कि बताइए मध्य प्रदेश के आ, बोल देगा आपको कि नॉर्थ ईस्ट में कौन सा राज्य है, तो थोड़ा सा याद रखना है कि ये नॉर्थ ईस्ट है, ठीक है, और ये जो है नॉर्थ वेस्ट है, ये आपका साउथ वेस्ट है और ये जो है आपका साउथ ईस्ट है, सॉरी साउथ ईस्ट है। तो मैं भी आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि नॉर्थ ईस्ट में कौन सा राज्य है, तो उत्तर प्रदेश है जो कि नॉर्थ ईस्ट में है। आपसे बोलेगा कि मध्य प्रदेश के साउथ वेस्ट में कौन सा राज्य है, तो छत्तीसगढ़ है। आप, आपसे पूछ सकते हैं मध्य प्रदेश के साउथ में कौन सा राज्य है, तो वो महाराष्ट्र है, ठीक है, साउथ है। कई बार जो है महाराष्ट्र के कुछ हिस्से में साउथ वेस्ट भी ले लेता है, क्योंकि बहुत सारा हिस्सा साउथ वेस्ट में है। इसके अलावा गुजरात है जो कंप्लीटली वेस्ट में माना जाता है, और राजस्थान है जो इसके नॉर्थ वेस्ट में माना जाता है, ठीक है। तो इतने राज्य से घिरा हुआ है, पांच राज्यों से अलग अलग सेक्शन से मध्य प्रदेश। नेक्स्ट हम जियोग्राफिकल बाउंड्रीज की बात करें तो state meeting maximum state limits, मतलब कि सबसे ज्यादा हिस्सा मध्य प्रदेश के साथ में कौन से राज्य का घिरा हुआ है, तो वो माना जाता है उत्तर प्रदेश को, क्योंकि उत्तर प्रदेश का यहां से हिस्सा जो है कुछ पूरा हिस्सा मध्य प्रदेश का कवर करके ये यहां तक जो है घिरा हुआ है। तो उत्तर प्रदेश जो है लार्जेस्ट बाउंड्री बनाता है मध्य प्रदेश के साथ में, ठीक है।
अगर इसी को मिनिमम लिमिट की बात करें या मिनिमम बाउंड्री की बात करें तो ये जो है गुजरात को माना जाता है। गुजरात का सिर्फ ये वाला हिस्सा है जो कि मध्य प्रदेश के साथ में जुड़ा हुआ है, तो ये जो है स्मॉलेस्ट बाउंड्री क्रिएट करता है। तो याद रखना है गुजरात, उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा और गुजरात जो है सबसे कम बाउंड्री क्रिएट करता है मध्य प्रदेश के साथ में। नेक्स्ट है यहाँ पे जियोग्राफिकल लोकेशन की बात करें, जिसको हम भौगोलिक अवस्थिति कहते हैं, तो जियोग्राफिकल लोकेशन में दो चीजें याद रखना है, नॉर्दर्न लैटिट्यूड और ईस्टर्न लॉन्गिट्यूड। तो इससे जो है आपको थोड़ा सा अंदाजा हो जाएगा कहाँ कहाँ तक जो है लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड पोजीशन है मध्य प्रदेश का। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये 21 डिग्री 6 मिनट से शुरू होता है और 26 डिग्री 30 मिनट तक जाता है। तो ये है आपका लॉन्ग लैटिट्यूड पोजीशन। तो लैटिट्यूड पोजीशन में आपको याद रखना है आ, ये वाला पोजीशन है जो कि शुरू होता है 21 डिग्री से, मतलब कि 6 मिनट भी आप याद रख सकते हो, और यहाँ तक जाता है जो कि 26 डिग्री है। तो 21 से लेकर 26 डिग्री तक। और उसी तरह से अगर हम बात करें तो ये 74 से शुरू होता है और 82 तक जो है लॉन्गिट्यूड में जाता है, मतलब कि यहाँ से शुरू होगा 74 और यहाँ तक जाएगा आपका लास्ट पोजीशन 82। तो कुल मिलाकर के यही इसका जियोग्राफिकल लोकेशन है। दो लोकेशन होता है, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। तो बस और ज्यादा इसके डीप में नहीं जाना है आपको, इतना ही चीज जो है आपको याद रखना है इसमें, ठीक है। 21 से 26, 74 से 82। चलो हम बात करते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की। तो मध्य प्रदेश के 14 जो है डिस्ट्रिक्ट है जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होकर के गुजरता है। एकमात्र क्वेश्चन बनने का चांस यही है, आपसे पूछ सकते हैं कि बताइए मध्य प्रदेश से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने जिलों से होकर गुजरता है। तो 14 जिला है जहां से मध्य प्रदेश के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या कर्क रेखा हम जिसको बोलते हैं वो गुजरती है। कितने जिलों से? कर्क रेखा 14 जिलों से होकर के गुजरती है। और एक जिला है जहां से आईएसटी लाइन जो गुजरती है। तो याद रखना है दो लाइन है, एक तो कर्क रेखा और जो IST Indian standard time line जिसको बोलते हैं, भारतीय मानक समय रेखा, वो एक जिले से होकर के गुजरती है। वो कौन सा जिला है? वो ये सिंगरौली वाला जिला है, ठीक है, जहां से आईएसटी होकर के गुजरती है। तो सिंगरौली एकमात्र है जहां से आईएसटी गुजरती है। बाकी ये 14 डिस्ट्रिक्ट है जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है। रतलाम से इधर मंदसौर, सॉरी आगर मालवा, इस तरह से आप 14 का नाम आपको फिलहाल अभी के डेट में रट्टा मारना ठीक नहीं, पहले से याद हो तो अलग बात है, लेकिन आपको बस याद रखना है 14 से कर्क रेखा और एकमात्र सिंगरौली से, बल्कि सिंगरौली को आपको याद रखना है क्योंकि ये एक ही डिस्ट्रिक्ट है जहां से ये होकर के गुजरती है, ठीक है। <clears throat> खैर, यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन कर दिया है कौन कौन से जिले हैं, सबका नाम लिखा हुआ है, आप चाहो तो देख सकते हो एक बार, अदरवाइज इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि इतने सारे डिस्ट्रिक्ट के बारे में नहीं पूछेगा। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का जो पोजीशन होता है वो 23.30 होता है, लेकिन हम इसको 23.5 डिग्री के नाम से जो है आसान तरीके से याद रखते हैं। और आईएसटी लाइन का जो पोजीशन होता है वो 82, सॉरी, 82 डिग्री, 82.5 डिग्री करके इसको याद रखते हैं। तो साढ़े तेईस पोजीशन है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर का, जो कि जनरली आपको आ, पता होगा कि ये जो है लैटिट्यूड पोजीशन पे रहता है, और जो वो है आपका लॉन्गिट्यूड पोजीशन वाला जो आईएसटी लाइन है वो 82.5 में है। तो ये सिर्फ सिंगरौली से होकर के गुजरता है और ये 14 अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से होकर के गुजरता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और मैंने मेंशन किया हुआ है कि इसका जो ईस्ट वेस्ट से एक्सटेंशन कितना है और नॉर्थ साउथ से एक्सटेंशन कैसा है, जो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ 605 किलोमीटर है और ये जो है 870 किलोमीटर है, ठीक है। एक चीज और इसमें क्वेश्चन बन सकता है कि डिफरेंस कितना है, मतलब कितने मिनट का डिफरेंस होता है यहाँ पर। तो जनरली आईएसटी लाइन जो है वो टाइम को बताता है कि कितने टाइम का ड्यूरेशन का डिफरेंस है करके। तो 34 मिनट का डिफरेंस है इसके ईस्ट और वेस्टर्न पार्ट के बीच में, ईस्ट में और वेस्ट के बीच में 34 मिनट का डिफरेंस आता है। अब जाहिर सी बात है वो इसलिए आता है क्योंकि अलग अलग टाइम लाइन में, टाइम जोन में बटा हुआ है। लेकिन हालांकि हर एक जगह सिर्फ एक ही टाइम लाइन को फॉलो किया जाता है जो कि 82.5 के पोजीशन पे रहता है। अदरवाइज जो है 34 मिनट का डिफरेंस है ईस्ट और वेस्ट के बीच में। तो ये सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ सकता है, बताइए मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र और पश्चिमी क्षेत्र के बीच में कितने टाइम लाइन का डिफरेंस है या कितने मिनट का डिफरेंस है, फासला कितना है, 34 मिनट का फासला है। आगे बढ़ते हैं, टाइम लाइन से या कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से कुछ पॉइंट्स बनता है यहाँ पे, जैसे centre point of earth is Mangalnath. ये माना जाता है कि पूरी दुनिया का, पूरे वर्ल्ड की बात कर रहे हैं, पूरे अर्थ की बात कर रहे हैं, ये अब मान्यता है। देखो जो उज्जैन का मंगलनाथ है उस पोजीशन को पूरे दुनिया का सेंटर पॉइंट माना जाता है। इसके अलावा centre point of present India is Vidisha, मगर सिर्फ भारत की अगर हम प्रेजेंट मतलब कि इंडिया की हम बात करें तो उसका सेंट्रल पॉइंट जो है विदिशा को माना जाता है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अखंड भारत में और अलग अलग सेक्शन थे जो आज के डेट में भारत का हिस्सा नहीं है। तो अब जो भारत का वर्तमान में मानचित्र है उसके हिसाब से विदिशा को जो है भारत का सेंटर पॉइंट या मध्य बिंदु माना जाता है, ठीक है। और अगर मध्य प्रदेश का सेंट्रल पॉइंट पूछेगा तो सागर को मानना है, ये जो सागर है ये मध्य प्रदेश का बिल्कुल बीचों बीच का मध्य बिंदु माना जाता है, ठीक है। तो ये तीन चीज है, पूरे दुनिया का सेंटर पॉइंट उज्जैन में, भारत का सेंटर पॉइंट विदिशा में और मध्य प्रदेश का सेंटर पॉइंट जो है सागर में है। तो ये जो है उज्जैन, ये पूरी दुनिया का सेंटर पॉइंट है, ये जो सागर है ये मध्य प्रदेश का सेंटर पॉइंट है, और ये जो विदिशा है ये भारत का मध्य पॉइंट है।
चलो जियोग्राफिकल स्पेशल कुछ चीजों की हम बात करें तो देखो, एक तो अमूमन पूछता है लैंड लॉक्ड डिस्ट्रिक्ट कितने हैं, तो वर्तमान में मध्य प्रदेश में 20 ऐसे जिले हैं जो कि भू आवेष्टित जिले कहलाते हैं, जो किसी दूसरे राज्यों के साथ में अपना बाउंड्री शेयर नहीं करते, ठीक है। और 35 ऐसे जिले हैं जो अलग अलग राज्यों के साथ में अपना बाउंड्री शेयर करते हैं। तो कुल मिलाकर के 55 जिले हैं, जिसमें से 20 जो है भू आवेष्टित है और 35 है जो कि बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट कहलाते हैं या इंटर स्टेट बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट कहलाता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के 55 जिले। हाँ, एक चीज और याद रखना है, पहले जो है आपका छिंदवाड़ा जो है वो था, मतलब कि इंटर स्टेट बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में आता था, लेकिन अब जो है छिंदवाड़ा क्या हो गया है, ये करंट अफेयर्स की चीज है और इसको खास तौर पे याद रखना है। छिंदवाड़ा जो है अब लैंड लॉक्ड हो चुका है, क्योंकि पांढुरना अब जो है क्या हो गया है, इंटर स्टेट बाउंड्री वाला डिस्ट्रिक्ट बन चुका है, क्योंकि छिंदवाड़ा नीचे में पड़ता, पांढुरना नीचे वाला पोर्शन है, तो अब छिंदवाड़ा लैंड लॉक्ड है, भू आवेष्टित है, तो ये एक नया चीज है। इसके अलावा मैहर जो है एक नया लैंड लॉक्ड बन गया, क्योंकि मैहर नया जिला बना है, अब सतना के साथ में वो भी एक नया लैंड लॉक्ड जो है डिस्ट्रिक्ट बन चुका है, तो ये मैहर जो है हमारा बीसवां लैंड लॉक्ड है समझो, ठीक है। तो ये उन्नीसवां नंबर का लैंड लॉक्ड है, पहले अट्ठारह था, मध्य प्रदेश में पहले अट्ठारह लैंड लॉक्ड थे, अब जो है बीस हो चुके हैं। तो बस ये एक नया चीज है जो आपको ध्यान में रखना है। जैसे कि यहाँ पे आप देखना चाहो तो यहाँ पे ये पता चल सकता है, छिंदवाड़ा पहले जो है ये बाउंड्री बनाता था, ठीक है, महाराष्ट्र के साथ में, लेकिन अब जो है छिंदवाड़ा का ये हिस्सा पांढुरना बन गया है, तो अब ये पांढुरना है जो कि महाराष्ट्र के साथ में ये बाउंड्री शेयर करता है। उसी तरह से सतना जो है वो इस हिस्से से पहले वो था, मतलब कि वो था, मतलब आज भी है वो, अगर देखें तो यूपी के साथ में वो बाउंड्री क्रिएट करता है, लेकिन सतना का एक हिस्सा अब जो बना है मैहर, ये अब लैंड लॉक्ड हो चुका है, क्योंकि ये पूरे चारों तरफ से अपने ही जिलों से घिरा हुआ है, ठीक है। तो बस यही जो चीज है जो नया है इसमें। बाकी अगर हम बात करें शेप की, तो बैठे हुए ऊंट का शेप है। मध्य प्रदेश का शेप कैसा माना जाता है, सिटिंग कैमल की तरह जो है इसका शेप माना जाता है। और छत्तीसगढ़ का शेप जो है सी हॉर्स की तरह, जिसको हिप्पोकैम्पस बोला जाता है, उसकी तरह दिखाई देता है। सी हॉर्स का मतलब होता है हिप्पोकैम्पस, ठीक है। और ये बैठा हुआ ऊंट की तरह दिखाई देता है, इन दोनों के विभाग मध्य प्रदेश।
चलो मैं दो चीजें यहाँ पे बता रहा हूँ। पूरे मध्य प्रदेश को दो हिस्सों में बांटा गया है, एक को बोला जाता है सेंट्रल हाईलैंड और दूसरे को बोला जाता है पेनिनसुलर प्लाटो रीजन। तो बस ये दो चीजें आप याद रख सकते हो यहाँ पे, क्योंकि मैं वही चीजें बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम में काम आ सकता है। बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो सेंट्रल हाईलैंड है वो अलग अलग पांच पार्ट में बटा हुआ है मध्य प्रदेश का। Plateau central of India, Bundelkhand plateau, Malwa plateau, Rewa Panna, Narmada Son. उसी तरह से पेनिनसुलर प्लाटो रीजन है, ये दो हिस्से में बटा है, सतपुड़ा मैकल रेंज और ईस्टर्न प्लाटो के। तो ये सब इतना डीप में तो नहीं पूछेगा, लेकिन बाई चांस आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश का जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर कितने पार्ट में बटा हुआ है, तो दो मेजर पार्ट है, जिसमें से एक है सेंट्रल हाईलैंड और दूसरा है पेनिनसुलर प्लाटो रीजन। तो बस ये दो ही पॉइंट आपको मैं सजेस्ट करूंगा याद रखने के लिए, बाकी चीजें आप छोड़ सकते हो। और मैप में देखना चाहो तो यहाँ पे ये सारा जो चीज लिखा हुआ है वो सब इस मैप में यहाँ पे दिया हुआ है कि प्लाटो सेंट्रल ऑफ इंडिया इस हिस्से में है, मालवा पठार ये वाला हिस्सा माना जाता है, नर्मदा सोन वैली वाला ये रीजन है, सतपुड़ा मैकल रेंज वाला निचला हिस्सा है, और जो ये आपका ईस्टर्न वाला हिस्सा है इसको ईस्टर्न प्लेटो कहा जाता है, पूर्वी पठार बोला जाता है, जो कि बघेलखंड के नाम से जाना जाता है। और ये आपका बुंदेलखंड वाला रीजन है। तो अक्सर लोग कंफ्यूजन क्रिएट होता है यहाँ पे, नॉर्थ में क्या है, नॉर्थ में आपका बुंदेलखंड है और बघेलखंड कहाँ है, ईस्ट की तरफ है। तो ये दो चीजें हैं जो थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करता है, तो इसको देख लेना, ये बुंदेलखंड है और ये बघेलखंड है। कुछ माउंटेन का नाम आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में जो माउंटेन है उसमें से एक है विंध्याचल पहाड़, ठीक है, विंध्याचल पहाड़ है, और दूसरा है सतपुड़ा माउंटेन। तो बस इसका नाम बस याद रख लेना। सतपुड़ा को मैं इसलिए यहाँ पे बता रहा हूँ क्योंकि इसमें एक खास बात है जो एग्जाम में पूछ देता है। इसका जो हाईएस्ट पॉइंट जो मैं पूछ, बता रहा था अभी, धूपगढ़। बेसिकली ये जो धूपगढ़ है जो मध्य प्रदेश का सबसे ऊंची चोटी है, वो इसी सतपुड़ा माउंटेन का हिस्सा है। तो क्वेश्चन क्या बनता है आपसे, हो सकता है पूछे कि बताइए कि धूपगढ़ कौन से पर्वत के हिस्सा है, किस पर्वत के हिस्से में आता है, तो वो सतपुड़ा पर्वत के हिस्से में आता है। बस एक पॉइंट यहां से यही याद रखना है, बाकी चीजें आप छोड़ सकते हो। दूसरा एक चीज ये भी है कि ये जो धूपगढ़ है वो कौन से पहाड़ी का हिस्सा है। अब जाहिर सी बात है कि माउंटेन्स अलग अलग पहाड़ियों में या हिल में जो है बटा होता है या हिल बने होते हैं वहां, तो माउंटेन हिल जो है, महादेव जो हिल है वो धूपगढ़ के अंतर्गत, मतलब कि महादेव हिल के अंतर्गत धूपगढ़ आता है, ये सबसे ऊंची चोटी है। तो धूपगढ़ महादेव हिल का भी हिस्सा है और महादेव हिल जो है सतपुड़ा पर्वत का हिस्सा है। ये किसके नजदीक है, ये पचमढ़ी के नजदीक है धूपगढ़। तो बस यही एक चीज है जो इस पेज से आपको याद रखना है, बाकी सब चीज छोड़ दो। आगे हम देखेंगे तो यहाँ पे और भी माउंटेन है, अरावली माउंटेन, मैकल अमरकंटक रेंज, तो ये सब मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। कहाँ पे लोकेटेड है ये चीज आप चाहो तो देख सकते हो, अदरवाइज इसकी कोई जरूरत नहीं, इतना डीप नहीं पूछेगा, तो इसको छोड़ दो आप। आ, हो सके मैं डिलीट भी कर दूंगा इसको पीडीएफ से आप लोग के, ठीक है। <clears throat> चलो मिट्टियों की बात करें तो मध्य प्रदेश में पांच टाइप की मिट्टियां पाई जाती है, जिसमें से एक है ब्लैक सॉइल, दूसरे को बोला जाता है रेड येलो सॉइल, तीसरा है एलोवेल सॉइल जिसको हम जलोढ़ मिट्टी कहते हैं, इसके अलावा है आपका मिक्स्ड सॉइल जिसको हम मिश्रित मिट्टी कहते हैं, और लास्ट है यहाँ पे लेटराइट सॉइल। तो देखो इसमें पूछेगा क्या, आपसे पूछ सकता है कि सबसे ज्यादा प्रतिशत मिट्टी किसका है, तो सैतालीस प्रतिशत फोर्टी सेवन परसेंट ब्लैक सॉइल का है, काली मिट्टी का। इसके अलावा थर्टी सेवन परसेंट जो है रेड येलो सिली येलो सॉइल है जिसको हम लाल पीली मिट्टी कहते हैं। जलोढ़ मिट्टी या एलुवियल जो सॉइल है वो लगभग तीन प्रतिशत हिस्सा में जो है ये बटा हुआ है। कई जगह इसको कछारी मिट्टी के नाम से भी जाने जाते हैं। और ब्लैक सॉइल तीन हिस्सों में बटा हुआ है, जिसको एक को बोला जाता है डीप ब्लैक सॉइल, एक को बोला जाता है ऑर्डिनरी और एक को बोला जाता है शैलो, छिछला। तो ये तीन हिस्सों में बटा हुआ है। अब इसमें भी अगर बाई चांस पूछ दे कि सबसे ज्यादा ब्लैक सॉइल किसका है, तो ऑर्डिनरी का है, जो कि 33% हिस्से में ये फैला हुआ है। साधारण जो आ, काली मिट्टी है वो 37। तो बस यही एक चीज है, सीधा सीधा पूछेगा बताइए मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, तो पांच प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, जिसमें से सबसे ज्यादा ब्लैक। और बाई चांस पूछ दे कि ब्लैक सॉइल कितने टाइप के होता है, तो तीन टाइप का, बस, ठीक है। क्लाइमेट की बात करें मध्य प्रदेश में, तो यहाँ पर जो समर सीजन होता है, गर्मियों का जो टाइम होता है मध्य प्रदेश में, वहां जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो 42 डिग्री तक पहुंच जाता है, बल्कि आजकल तो और बढ़ रहा है, लेकिन जो लेटेस्ट डेटा है उसके हिसाब से इकोनॉमिक सर्वे का 42 डिग्री सेल्सियस तक ये जा सकता है। यहाँ पर जो गर्मी का टाइम होता है उसको बोला जाता है यूनाला। तो ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, एमपीपीसी में पूछा हुआ है, इसलिए मैं इसको ये बता रहा हूँ। समर टाइम को यूनाला के नाम से जाना जाता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। एवरेज जो है 42 डिग्री सेल्सियस तक जा रहा है समर में, और विंटर सीजन में 14 डिग्री सेल्सियस तक जो है इसका टेम्परेचर नीचे गिर जाता है, बल्कि कई जगह और इससे भी ज्यादा नीचे जाता है, लेकिन औसत की बात करें ना हम एवरेज टेम्परेचर, तो एवरेज में जो है 42 मैक्सिमम, 14 जो है मिनिमम टेम्परेचर है। मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करें तो एक बार जो रिकॉर्ड किया गया है वो है आपका विदिशा का जो गंज बसौदा जो एरिया है विदिशा का, यहाँ 48 डिग्री सेल्सियस तक का जो है रिकॉर्ड किया गया था, जो कि एक तरह का आ, मतलब इंडिया का सबसे मैक्सिमम टेम्परेचर के नाम से भी इसको रिकॉर्ड किया जा चुका है, ठीक है। मतलब कि अगर हम अमूमन देखें तो अदरवाइज कई हिस्से ऐसे हैं जो कि एक शहरी तौर पे या एक जहां पे आबादी हो उस इलाके में 48 डिग्री सेल्सियस गंज बसौदा में रिकॉर्ड किया गया है, ठीक है। इसके अलावा जो है बरवानी, बरवानी में जो है 46 डिग्री सेल्सियस का जो है लास्ट ईयर की, मतलब कि जो लास्ट फिस्कल, फिस्कल ईयर है उसमें 46 डिग्री का जो है यहाँ पे कंटिन्यूअसली जो है माना गया है बरवानी का डिग्री मतलब समर का जो टेम्परेचर है वो। तो बरवानी और गंज बसौदा को दो चीजों को यहाँ पे याद रखना है। मिनिमम टेम्परेचर में जनरली शिवपुरी का टेम्परेचर है जो अमूमन कम माना जाता है, और रिकॉर्डेड में बोलोगे तो ये जो वहां पे सबसे कम टेम्परेचर नोट किया गया है। रेनफॉल की बात करें तो यहाँ पर औसतन जो वर्षा होती है वो 110 से 112 सेंटीमीटर की वर्षा होती है। मैक्सिमम जो है पूर्वी मध्य प्रदेश में होता है और सबसे कम जो है आपका वेस्टर्न या पश्चिमी मध्य प्रदेश में होता है। और स्पेशली भिंड मुरैना वाला क्षेत्र है वहां पे सबसे कम जो है 55 सेंटीमीटर का जो है बारिश होती है। और हाईएस्ट रेन मैंने मैप में यहाँ पे बता कहाँ सबसे कम हो रही है। किया गया है ओवरऑल अगर हम देखें तो। चलो अभी आ रही है आवाज की अभी भी नहीं आ रही है? ब्रेक हो गया क्या? ठीक है, तो वह लोएस्ट सेक्शन है जहां सबसे कम बारिश होती है, और जो हाईएस्ट रेनफॉल है वो आपके साउथ ईस्टर्न क्षेत्र में जो है सबसे ज्यादा बारिश होती है, स्पेशली जो छिंदवाड़ा जबलपुर वाला जो हिस्सा है उस क्षेत्र में, जहां पे आपका पचमढ़ी वाला इलाका आता है, ठीक है।